आज ले उनकी पनाप, आज मदद मागुन से आज ले उनकी पनाप, आज मदद मागुन से कल न मानेंगे, क्यामत में अगर आन जाया इनताई वाजिब लिहतिराम, मौजजदीन सामीन कराम रब लम यजजल ने जो आखरी किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद अपने सबसे आखरी और तमाम पेगंबरों के आका मुहम्म्मद करीम सल्मलाई अलीवसल्म पर नादिल फर्माई, उस किताब में आपकी उम्मत के लिए जैसे इसलाम के वाज़े असूलों कवाईब और उम्मत मुस्तफवी को अपनी जिन्दगी गुजारने के सुनेहरी असूल बयान फर्माईगे, उसी किताब में अल्लाई ने अपने प्यारे महभूब, दानाए गुर्यूब, मुहम्म्मद मुस्तफ़, अहम्मद मुच्तवा, सल्ल्लाई अलीवसल्म की इज्ज़त औ अज्मत को भी चार चांद लगाए, बलके आप से तालुक रखने वाली कोई चीज़ भी, उसको भी रब काईनात न मुजज़ और मुहतरम करार दिया, चनाचे मुसल्मान अकाइब पर यकीन रखता है, एक अकीदा तोहीद है, एक अकीदा एमान बिलाखिरत है, एक अकीदा रिसालत अमूमी का है, लेकिन जैसे मुसल्मान इन अकीदों को मानता है, और इन अकीदों के अपनाने के बगार, मुसल्मान नहीं हो सकता इसी तरह इन अकाइब पर गहर मुसलिम भी इमान रखते हैं मसलां यहूद नसारा और हुरूद अकीद तवहीद को मानते हैं तो जब भो भी अकीद तवहीद को मानते हैं मुसल्मान भी अकीद तवहीद को मानता है तो माविल इश्तिराक हो गया मुसल्मान और गैर मुसलिम इसमे शरीक हो गये इसी तरह मुसल्मान अकीदा इमान बिलाखरत पर काइन है तो इमान बिलाखरत का अकीदा यहूदी भी अपनाते हैं नसारा भी अपनाते हैं तो मुसलमान उनके साथ इस अकीदा में भी मुश्तरक हो गया इसी तरह रिसालत अमूमी है कि अल्ला अन्बिया लिमस्सलात वस्सलाम को मभूस फर्माता है अल्ला रबुल लिजद काईनात में बसने वाली अपनी मखलूक को राह रिदायत पर लाने के लिए अभिया अर वसल भेजता है इस अमूमी रिसालत के अकीदे पर जैसे मसलमान यकीन लगता है उसी तरह यहूदी भी यकीन लगते है उसी तरह नसारा भी यकीन लगते है तो इन तमाम अकीदु में मुसल्मान और गैर मुस्लिम मुच्टरख हो गैप लेकिन वसल्मान को इंतियादी शान कब हासल होगी और इसलाम दूसरे मजाहब से खब निकल कर सामने आयेगा और इसलाम को दूसरे मुजाहब से किस तरह माधि ऻंतियाद मुकर। किया जाएगा तो अलमा फर्माते हैं वो ये है कि वो तमाम के तमाम जहां रुक जाते हैं लेकिन जो गुलाम मुस्तफा है वो मुस्तफा की शाम और अजमत को अजागर करता है नबी मुकर्म शफिय मुख्जम अजम सलललाई आजम की शाम इजज़त अजमत को वो काईनात में उजागर करता है जबके इस अकीदा में मुस्लमान अलएदा है बाकी गैर मुस्तफा अजम और अजमत अजमत को किस तरह अपनाना चाहिए मेरे आका मुहमद मुस्तफा अहमद मुच्तवा सलललाई आली वसलम ने फरमाया कि इसकी तालीम तुम बच्चों को भी दो और इसकी तालीम पर तुम अपनी जिन्दगी में भी अमल करो और यही चीज़ तुमें कबर में भी काम आएगी और कबर में भी तुम से मकाम मुस और आलान हो रिवायत फर्माते हैं कि मेरे आका ने ऐलान फर्माया ए ऐ मेरे उम्मतियों अद्देबु उलादकुं अपनी उलाद को अदब सिखाओ अपनी उलाद को तालीम दो किस बात की या रसुलिल्ला हुप्ब नभीयकुं सब से पहले अपनी अवलाग को अपने नभी की मुहबत का दर्स दो अपने नभी की मुहबत उनके दिनों में रास्थ करो और जब तुम मुहबत गुस्तफा उनके दिनों में रास्थ करोगे तो उनकी दुनिया समर जाएगी उनकी जिन्दगी एक इंतहाई अच्छे रास्ता पर गांजम होगी और महबतِ मुस्तफा कैसे पैदा होगी अलमाय कराम फर्माते हैं कि जैसे हमारे उर्फ में मशूर है कि चूरे की तर्वियत आुलाद को बड़ी याद रहती है तो अपने घर में बैठकर अपने बाल बच्चों में बैठकर तुम कैसे मुहबतِ मुस्तफी का दर्स लो कि जो पर लिखे हैं वो तो किताबों से पढ़कर जो नहीं पर लिखें वो उलमा से सुनकर में मुस्तफा करीम के मुजजाद अपने चूले पे बैठकर बच्चों को वो बताते रहो सुनते रहो कि मेरे आका के ये ये मुजज़े हैं जैसे ही मुज़े सुनेगे मस्त्फा की इसे ये तो उन्हें बन्लामा इखना कहते है कि कुवटे इश्क से हर पस्त को बाला कर दे कि एए मुसल्माई जब तुम मुस्तफा के इश्क का सबक लेगा और इश्क मुस्तफी का सबक अवलाद को देगा और इस पर अमल करेगा तो फिर तेरी हर पस चीज बुलंद हो जाएगी रब की बारगा में तेरा दर्जा इतना प्यारा हो जाएगा कि फिर रब जला तुसे पूचेगा कि तुमेरे हबीर से मुहबब करता है बता का चाता है और नभी करीम रवफलर्रहीम सल्ल्लाग ताला अलिह वबारका वसल्म की मुहबब का दर्स अपनी ऑुलाद को दो मालुम हुआ कि मेरे आका का मकसद मेरे आका का नस्बुलाइन क्या है कैए मेरे घुलादो मेरी जात किल्मा पर्णे वालो ऐसा करो सबसे पहले अपनी अलाद को मेरी मुहब्बत का दर्स दो क्यों इसलिए के ला यूमिन अहदुकुन हत्ता अकूना हव्ब येह मिवालदे ही वालदे ही वनलास अजमाईन कैए मेरा उमती इतने तक तुछकान नहीं मान नहीं हो सकता जब तक के तेरे दिल में तमाम काईमाद से वालदें से तमाम रिश्टे दायों से ज़्दा महब्बत तेरे दिल मेरी जात की नपाई है इसलिए तो जालंधरी फरमाते हैं कि मुह्मुद की महबख दीन حق की शर्ट अवल है कि है लोगो मेरे मुस्तफा क्रीम की महबख ये दीन की सबसे तहरी सीडिव है अगर कोई ये कहे कि मैं मुसल्मान तो हूं कोई ये कहे कि मैं तहज्चत तो अदा करता हूं उसके दिल में इश्कِ मुस्तफा, मुहबतِ मुस्तफा ना हो ये तमाम चीजें राइदान है मुहम्मद की मुहबत दीनِ हक की शर्तِ अब्बल है अगर हो इसमें कुछ खामी तो सब कुछ नामुकंबल है नभी अन्बिया, हबीब किब्रिया s.a.s. की मुहबत की मुहबत का दर्स अपनी आजाद को दो तो गुला इनकी घुत्य में ही तुम मुहबतِ मुस्तफवी डालदो जो तिस घुत्य में डा डिन जाती है पूरी जिंदेगी बरकरा रहती है और मीरे आखा s.a.s.क जो छोट़बक्त का इन्म है वो ऐसे है जैसे पत्थर पे लकीर लगा दी जाए वो पत्थर पे लकीर भी जब तक पत्थर तूटेगा नहीं बरबाद नहीं होगा वो खितन नहीं होगी इसी तरह इत्दाई तुफली जमाना में जो चीज आप सिखा देंगे वो पूरी जिन्दगी और जिन्दगी के आखर तक याद रहेगा दूसरी बात क्या है फरमाया वा अहल बैत ही एक तो मुस्तफा की महब्बत उनके दिलों में डालो और दूसरा सरकार की अहल बैत की महब्बत उनके दिलों में डालो और तूसरी चीज़ मेरे आकाँ में फर्माया वकिरात कुरान और फिर अपने बच्च्चों को पर कुरान की तिलावत की ताहिम से आराजता करो तो गोया सबसे पहली चीज़ मेरे आकाँ में फर्माया कि अपने अप्लाद को महबतِ continuar का दर्स दो और मैंने यह भी अर्द किया कि कबर में यह तो जिद्दिगी की बात है कबर में भी मकामि मॉस्तफा का सवाल होगा आईए एक बुखारी श्रीफ, मुस्लिम श्रीफ यह तो सबसे आला दर्जे की कोतब इअधीस हैं लेकिन निचने तर्जे की कोतब अहावीस में तीन सवाल है कि जब इंसान इंतिकार कर जाता है और कबर में उसको सुला दिया जाता है कबर बंद करके उसके साथी वापस आते हैं तो उससे तीन सवाल होते है मा मन रबो का तेरा रब कान है दूसरा सवाल होता है कि मा दीनों का तेरा दीन क्या है तीसरा सवाल होता है मा कुंत तकूल फी हाजर रजुल लिमुहम्मदिन सल्ल्लाई अली वसल्म लेकिन इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने सिर्फ एक सवाल नकल किया क्या कि कि जब बंदे को कबर में सुला दिया जाता है और उसके साथी वापस आके बफन करके तो वो कबर में सुया हुआ उनके जूतू की आहज तक भी सिर्फा होता है मेरे आका ने ये भी फरमा दिया कि जो कहते हैं मरने के बाद सब कुछ खतने जाता है तो ये बात भी यकीम रखें जब वो रवोज दबफन करके वापस आते हैं उनके जूतू की आहज़ जब वो कबर में सुन रहा है मन के मन मक्ती के नीचे द्मा कर आए हो पिर भी सुन रहा है तो फिर जो कबर पर वाकश सवार वो करता है अगर वहाँ सलाम करता है तो वो भी कबर में सो पर्चाम लेता है कबर की आवाज वो सलाम की आवाज भी सुन लेता है गोया कबर में जाकर उसके हवास दुनियावी आवास से कहीं जादा हो जाते हैं बग जाते हैं और नबीय करीम s.a.w. ने फर्माया फिर क्या होता है फिर अताहुमाला काम उसके पास दो फरिष्टे आते हैं फयुकेदान ही उसको उठाकर बुठा देते हैं ये जूसी जिंदगी है एक जिंदगी दुन्या भी है ये दूसी जिंदगी कबर में है और नबी करीम स्थाल आली आली वसल्म फर्माते हैं प्रिका युकेदानेही फयकूलाने लहू मा कुंता तकूल फी हादर रजुल मुहम्मदिल आप बताओ के मा कुंता तकूलो इसका मतलब यह नहीं के आप बताओ यह जो तोरे सामने बताओ के चहे बाली शख्सियत है वल्ले की जुल्मोः वाली शख्सियत है और मा जागल बसरा की आँखूवाई शख्सियत परे सामने मुदूद है अब तु कहता है नहीं बलके मेरे मुस्टवा फर्माते है मा कुंता तकूलो ये माजी इस्तमरारी है इसका मतलब ये कि दुनिया में क्या कहा करता था दुनिया में तु किदाबें पड़के दुनिया में तु अपने दुरूसे पुरान दे कर क्या कहता था कि ये जात इंतकार करने के बाद फिर क्या होगा हमारे पास आएगी या तु ये कहता था कि इसकी शवीया आएगी नहीं अब बता कि दुनिया में क्या करता था जब वो जवाब दे लेता है तो फिर उसके साथ क्या होता है ये अभी में अर्द करता हूँ लेकिन मैं तत्वीक बिलांग करना चाहता हूँ कुतों पर अधाइष की अधाइष में कि निचले तरगे की किताब में ने तो थीन सवाल है और बुखारी शरीफ और housing की किताब में जो सवाल है ये और एकी सवाल है अखर इसकी क्या वज़ा है कि अलमाई महद्शी में कराम फर्माते है कि अगर तत्वीक मुंकिन हो तो तत्वीक दी जाए अब यहां तत्वीक मुंकिन है पहली तत्वीक तो यह है गोया यहां सवाल जब पहला होगा कि मन रबो का इसका जवाब इसको आया है या नहीं आया दूसरा सवाल जरूर होगा कि मा दूनों का इस सवाल का उसको जवाब आया है या नहीं आया तीसरा सवाल से उन्हीं होगा मा कुंता तकूल फी हाजर रजुल लेकिन जब तीसरा सवाल होगा ये ऐसा सवाल है उसके बाद चौथा नहीं होगा अगर उसमें मुस्तफा की जाद को पहचान लिया जन्नक की खिर्की खुल गई अगर ना पहचाना तो जहन्नक की खिर्की खुल गई और दूसरी तत्वीक क्या है दूसरी तत्वीक ये है कि पहले दो सवालों में उसको खंगालना है कैसे कि भई पहला सवाल करके कि मन लगब का तेरा रब कौन है यानि उसको ये देखना है कि ये इल्हामी मजाहिब का बंदा है ये गैर इल्हामी मजाहिब का बंदा है ये कहीं आतिफ परस्तों नहीं है ये कहीं बुथ परस्तों नहीं है ये रब को मानने वाला है जब वो कहता है कि रबी अल्ला मेरा रब अल्ला है तो अब भी ये मालूम नहीं हुआ कि ये मुसल्मान भी है के नहीं तो अल्ला को तो इसाई भी मांते हैं अल्ला को तो जहुदी भी मांते हैं लेकिन ये नहीं पता चला ये कौन है मुसल्मान ये गार मुसल्म अब दूसरा सवाल हुआ कि मा दिनों का तुरा दिन क्या है जवाब देता है दिन ये अलिस्लाम मेरा दिन इसलाम है अग पता चला कि ये मुसल्मान है फिर मुसल्मान से सिर्फ एक सवाद होगा अग बता तुम इसलाम जो लाया था मुस्तफा की जात के मितलग जाता है इसकी जात पर बुरूदी के गजरे भेज़ता था इस जात के मुतलब ये कहता था कि ये कुछ नहीं जानते ये बीवा के पीछे नहीं जानते ये कुछ इख्यार नहीं रखते ये ये कहता था कि मुस्तफा की जात को तो रब ने सब कुछ अता कर दिया नबी मुकर्म शफीय मुख्जम सम्मल्लाइ अलीव सल्म की जाफ के मुतालिक जब ये सवाल होता है तो फिर वो बंगा वो बंगा कि जो मेरे आका की जाते तयेबा कर दुरूदूं के गजरे भेजता है दुनिया में कहता है कि मुझे दौलत इमान से माला माल करने वाले ही यही है तो वो क्या जबाद देता है कि हाजा नबी उमा फरिश्टे क्या पूछते हो इनकी तो शकल शबाह इनका चेहरा ऐसा रूर बरसा रहा है कि मेरी अध्रेवी कबर में दुरान ये पागई है मेरी कबर जग मदा उठी है इसलिए तो किसी ने कहा कि जब सगी अलाद लहब में दफन करके वापस आती है कबर में सोड़ा हुआ बंदा सेचता है कि मेरे बरे बरे साथी थे बरे बरे गमदुसार थे बरे बरे हमदर्ग थे लेकिन आज में मुझसे जड़ा हो गए हमदर्ग तो अपनी जगा पर है सगी अलाद भी वो पीठ फिर गई मुझे दफना के चली गई उनको भी अफसास ना हुआ अब मेरा काम है लेकिन एक लूर की किरन उठती है मेरे मुस्तफा की जात आती है फर्माते हैं तो प्यारे उम्मती जहां तेरा कोई नहीं मुस्तफा की बहुरूँ है किसी ने इसकी क्या कासी की कि कबर में सरकार आए तो मैं कदमों पेदरू और फरिश्टे मिज़ को अठाए तो मैं उनसे यूं कहूँ ऐ फरिश्टो मैं इस पाए लाज से किन उठो मर के पहुचा हूँ यहां इस दिन विबा के रास्ते और ए तक्दीर और ए रिसानतों और ए खिनाफतों और ए खिनाफतों और ए खिनाफतों और देखें एक आशकू के सरदार मेरे मुस्तफा की आहल बैद के आला फर्द स्यद अब्दुलहक मुध्द से बहली रह्मतुलाह थाल आले वो अब्दुलहक मुध्द से बहली जिनको मेरे आखा फरमाएं के जाओ हिंडुस्तान में मेरे इलमِ حदीस का परचार करो अरे कोई तो खुद करता रहे लेकिन उसकी क्या शान है जिसको मेरे आका खुद फरमाए मेरी हदीस का परचार करे तो अर्ज किया या रसुलल्ला आदर की तामील तो मैं जरूर करूँगा क्योंके मेरे मुस्तफा का आदर जो है लेकिन दिन की एक खायश है कि यहां बैट कर दन से अभीस भी रेता हूँ गुंबब खजरा की जारब भी करता हूँ लेकिन गुंबब खजरा जाले ने ये फरमाया कि अब्दुल्हक हिंडुस्तान में जाकर मेरे आदर में हदीस का परचार करना तेरा काम है मुझे राद में माले के मुश्तार बनातर भीजा है हर राद जारब करना मुस्तवा काम है इसलिए तो आला हजरत अजीम बरकत फाजल ब्रेवी रहमत ल्लाह ताला आले क्या अर्ज करते हैं आशकाना वज्द में कुर्बान जाओं आला हजरत तेरे इशक पर के तो जिन्दा है वल्लाह तो जिन्दा है वल्लाह मेरे चश्म आलम से चुप जाने वाले चमक तुझ से पाते हैं सब पाने वाले मेरा दूल भी चमका दे चमकाने वाले तो मालुम हुआ के आखरी सवाल जो ये होगा ये किस लिए होगा ये मकाम मुस्तफा के मुतालिक होगा ये नी बताना के अब में क्या कहता हूँ बलके दुनिया में क्या कहता था अगर दुनिया में मकाम मुस्तफा को पहचान दिया और कबर में उसका सही जवाब दे दिया तो उसका छुटकारा हो जाएगा फरिष्टे कहेंगे यह जहानन की खिर्की खोल कर कहेगा भई यह तो बड़ी गरम हवा रही है बज़कुदार हवा है फरिष्टे कहेंगे अगर तो मुस्तफा की जात को न पहचान था तेरा यह ठिकाना यह था लेकर मुस्तफा की जात को यह पहचान दिया तो उफे शुल्हू फराच हमिनल जन्दा इसके नीचे जन्द का फर्श बिछा दो अगर मुस्तफा के मकाम की मार्फ़त की वज़ा से अगर रभ ने आगर दिया है कि इसकी कदर्में क्यामत तक जन्द की चितिए को जो यह क्या है मकाम ए motivator मम्काम मुस्तफा है मकाम मुस्तफा दुन्याने भी पहचान ओ मकाम मुस्तफा का दर्स म yell बोदार के मालून होगा जब महब्बत एमिस्तफा दिलने आए गी महबतِ مصطفیٰ का दर्स मेरी आटानी फर्माया अपनी उलादों को दो जब अपनी उलादों को दो गे तो क्या खुद नहीं उस पर अमल करोगे जब जिदिगी में मकामِ मस्तफा का दर्स सरकार में फर्माया फिर कबर में भी मकामे मुस्टफा की पहचां काम आएगी और हशर में भी खुदा की कसम बस्तफा की पहचां कामाई और तमाम अंबिया अस्लावी भार्गाहे अक्डस में तमाम अबबलीन और आखरीन गूम के आखरे में حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائے گے میاں क्यों घूम रहे हो ये तमाम अबवलین अलाखरीन जमा होकर क्या मतलब है तुम्हारा कहेंगे कि आज हम कोई शफी तलाफ कर रहे है अच्छा मैं उनसे पूछता हूँ जो कहते हैं कि ये हमारा रोजा हमारी नमाज हमारी हज हमारी जकार ये ही ये ऐसे अमल हैं जो ल्लाख की बारगाह में कुदूल है ये ही जरिया बनेंगे ये ही वसीला बनेंगे मैं पूछता हूँ क्या इतनी अजीम मजम में अबवलین और आकरीन में कोई नमाजी नहीं होगा हाजी नहीं होगा नमाज परने वाला नहीं होगा जकार देने वाला नहीं होगा नहीं पता चला इस अधिस ताथ से इसको अधिस शफात कहते है इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिब में नकल की और इसको अधिस शफात से पता चला कि ये तमान आमाल भी अस्तफा की बारगाह में पूरा होगा अग्वालीन और आकरीन आएंगे मेरे आका क्या फरमाएंगे भै तुम्हें गलत गाइड क्या गिया है रहबरी गलत की गया है नहीं बलके मेरे आका फरमाएंगे अधिसे पाक लफज है आना लहा आना लहा इस शफाद के मकाम के लिए तो रब ने मुझे मुझे मुकरर कि या तुम कैसे भूम रहे थे अब यहां एक छोटी सी बात अर्ज करता जाओं तो तुमारे अकीबे और मेरे अकीबे को भी जिला देगी कि आखिर ये अबवलीन और आखिरीन का काम तो मुस्तफा ने करना था ये प्यारे आदम से लेकर अगरत इसा ता कीब भूमते रहे आखिर हरे के पास जाकर वक्त कीब ऐसे ज़्यादा बुझारते रहे उसकी वज़ा ये अलमा फरमाते हैं कि उन अन्बिया के उम्मती भी तो होंगे ना पहले अन्बिया के उम्मती वो अगर डारेट चले जाओ सरकार की बारगाव में वो कह सकते थे कि अगर हमारे नभी की बारगाव में जाते तो काम हो जाता लेकर अगरत ने फरमाया हारे के पास जाओ लिला हुज्ज तमान हो जाए ताके कोई ये ना कह सके के ये काम तो बेरा नभी भी कर सकता था ये काम दिया ही मैंने मुस्तफा के जाओ आका अलिए सलाथ वस्सलाम के मकाम की पहचान दुनिया में भी इंसान को सुकूर देगी जिन्दगी इंतहाई बेहतर गुदरेगी और कबर में भी इंतहाई राहतें मिलेंगी सहूलतें मिलेंगी और बड़े बड़े खुदाई पैकेज मिलेंगे और मैदान हश्र में भी वही काम याद होगा कि जिसको मेरे मुस्तफा करीम की गुलामी नसीब हो जाएगी और आला हजरत का कहते हैं खलीलो नजी, मसीयो सफी, सभी से तही, कहीना बनी ये बेख़बरी के खलकत फिरी, कहां से कहां तुम्हारे लिए ये जमीनो जमा, तुम्हारे लिए मकीनो मकां तुम्हारे लिए चुनीनो चुना, तुम्हारे लिए हम आएं जहां तुम्हारे लिए उठें के दहां प्यारे मुस्तफा तुम्हारे